नमस्टर, बॉन लाइप आर्टिफिशल लिम चेंटर में आपका हार्दिल श्वागत है, मैं शंबु कुमार यादब प्रथटिक और फथटिक कंसल्टिंट, आज आपके लिए एक महत्पुन जानकारिया लेकर करके आया हूँ, जो भी फ्रेश एंपुटी हैं, जो भी पस् पोच्छते रहते हैं, कि हम जो है प्रथटिक लिएग लगाना चाहते हैं, क्या सेम डे लेग विट्मिन्ट पॉसब्ल है, तो जी हां, सेम डे Spicy लेग विट्मिन्ट पॉसब्ल है, लेकिन अगर आप उसके साथ ये tred्रेग नहीं लेते हैं, और आप सेम डे उसको लगा करक के घर वापस जाना चाहते हैं, तो उसमें आपकी प्रफटिक लेक के साथ जो चाल होती है, वो इनस्टेबल होती है, और स्थिरता रहती है, दूसरा जो है, टेंफुल रहता है, तीसरा जो है, चलने में लंगरापन खतम नहीं होता, आप चाहते हैं कि हम नेचुरल चाल चल स तो वो पॉसिबल सेम डे फिटमेंट में नहीं है, जैसे कि कोई आदमी एक दिन जिम करके पूरे बॉड़ी को बिल्ड नहीं कर सकता, जैसे कि एक दिन में कोई भी ड्राइविं को सीख लेने के बाद एक नॉर्मल स्पीड में ड्राइव नहीं कर सकता, वो ऐसे ही की गती है, वो धीड़े-धीड़े बढ़ती है, तो उसमें जो है नी जोईन्ट और एंकल जोईन्ट की सेटिंग को चेंज करना पड़ता है, सेम डे यह पॉसिबल नहीं हो पाता है, तो आप आप अर्टिफिशल लिम जब भी लगाते हैं, तो आप प्रपर रूप से उसक कर गेट ट्रेनिंग ले, इससे कि आपकी लाइफ बहुत ही इजी और कमपोटिबल हो, और चलने में आप बिल्कुल आरामदायक हो करके चले, इससे कि आप प्रस्टेटिक लेट के साथ अपनी जीवन को दिंचरिया में लंबे आवज तक 12 से 14 घंजा यूज करके, एक्दम आनन्द के साथ आप अपने प्रस्टेटिक लेट को यूज कर सकते हैं, तो बहुत सारे पेशिंट हमारे पास आते हैं, और बोलते हैं कि मैंने सेम डे फिटमेंट कराया, सेम डे मैंने किसी केंप से पैर ले करके आया, लेकिन मैं चलनी पा रहा हूँ, घर्द में हूँ, इ जिससे कि जब भी आप आपका आपका अर्टिफिशल लेक पिटमेंट होता है, अगर आप अच्छे से चलना चाहते हैं, तो आप अपना गेट ट्रेनिंग जरूर करें, और आप अपने गेट ट्रेनिंग के साथ अपना प्रस्टिक लेक का जो अप्तिमाईजिशन है, आप से प्रस्टिक लेक पिटमेंट में भी आप अपना शमय दें, और अच्छे से आनन दित अपने जीवन को बैतित करें प्रस्टिक लेक के साथ, हम उमीद करते हैं कि वीडियो में दिए गए इंफॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी, अगर आपको अच्छी लगी है, ह ताकि निरन पर आप तक इंफॉर्मेशन पहुंचता रहे, थांक्यू और धन्यवाद.